अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए एंड इमीडिएट अपडेट्स के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। Hello and welcome to my Python tutorial. इस ट्यूटोरियल में हम आइडेंटिटी ऑपरेटर के बारे में पढ़ेंगे। Identity operators are used to compare the objects not if they are equal but if they are actually the same object with the same memory location. Identity operators का काम क्या होता है कि जो ऑपरेंड या वैल्यू हम उसे देते हैं वो उन दोनों ऑपरेंड और वैल्यू की, वो उन दोनों ऑपरेंड या फिर कह सकते हैं उन दोनों वैल्यूज की मेमोरी लोकेशन को चेक करता है। एंड अगर उन दोनों ऑपरेंड्स या फिर हम कह सकते हैं वैल्यूज की जो मेमोरी लोकेशन होती है वो सेम होती है तो रिटर्न करता है एक boolean value. Identity operators compare the memory locations of two objects. जैसा कि हमने कहा कि आइडेंटिटी ऑपरेटर दो अलग-अलग ऑब्जेक्ट्स की मेमोरी लोकेशन चेक करता है। वो ऑब्जेक्ट किसी भी तरीके का हो सकता है, वो स्ट्रिंग भी हो सकता है, वो नंबर भी हो सकता है, वो सेट्स भी हो सकते हैं, वो लिस्ट भी हो सकता है, वो टपल्स भी हो सकता है एंड, एंड वो डिक्शनरीज भी हो सकता है। Identity operator returns boolean value. जो आइडेंटिटी ऑपरेटर होते हैं वो एक बुलियन वैल्यू रिटर्न करते हैं after checking the object memory location. Python में हमारे पास दो तरीके के आइडेंटिटी ऑपरेटर है, एक इज एंड एक इज नॉट. इज ऑपरेटर क्या करता है, वो ट्रू रिटर्न कर देगा अगर जो ऑब्जेक्ट हमने उसे दिए हैं, या फिर हम कह सकते हैं जो ऑपरेंड या फिर जो वैल्यूज या फिर जो भी वेरिएबल हमने उसे दो ऑपरेंड दिए हैं, वो ये चेक करेगा इन दोनों ऑपरेंड की जो मेमोरी लोकेशन है वो इक्वल है कि नहीं। जैसे यहाँ पर क्या दिया हमने, एक फाइव दिया है, उसके बीच में हमने लगाया एक identity operator is and again five. तो यहाँ पर फाइव क्या है, एक नंबर ऑब्जेक्ट है और दूसरा फाइव क्या है, एक नंबर ऑब्जेक्ट है। तो इन दोनों की मेमोरी लोकेशन क्या होगी, सेम होगी। अगर हम इन दोनों की मेमोरी लोकेशन देखें तो वो सेम होगी। ऐसा हमने अपनी मेमोरी एलोकेशन वाली वीडियो ट्यूटोरियल में पढ़ा था कि हम किस तरह से मेमोरी लोकेशन को देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये दोनों सेम वैल्यूज हैं, इसलिए दोनों एक सेम मेमोरी लोकेशन को ही पॉइंट करेंगे, जिस वजह से यहाँ पर ये जो आइडेंटिटी ऑपरेटर है इज, ये ट्रू रिटर्न कर देगा। ऑल्सो जो इज नॉट ऑपरेटर होता है वो उस केस में ट्रू रिटर्न करेगा जब जो दो ऑब्जेक्ट हैं उनकी मेमोरी लोकेशन सेम नहीं होगी। तो यहाँ पर अब हम इज ऑपरेटर का देखते हैं। Python इज Python, मैंने इस तरीके से दो स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट पास करे हैं एंड उसे इज आइडेंटिटी ऑपरेटर के थ्रू चेक करवाया कि ये दोनों ऑब्जेक्ट जो है हमारे ये सेम मेमोरी एलोकेशन के हैं कि नहीं। बिकॉज हमने ये पढ़ा था कि अगर Python में हम सिमिलर वैल्यू लेते हैं, चाहे वो हम एक वेरिएबल में स्टोर करवाएं, चाहे हम कितने भी वेरिएबल में स्टोर करवाएं, उसके लिए जो मेमोरी लोकेशन क्रिएट होगी वो सेम ही होगी उन सब के लिए। तो यहाँ पर इज ऑपरेटर चेक करके ट्रू रिटर्न कर देगा बिकॉज इन दोनों की जो मेमोरी लोकेशन है वो सेम है।
अब हम इज़ नॉट ऑपरेटर के बारे में देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट लिए हैं, एक लिया Python एंड एक लिया जावा। इन दोनों को इज़ नॉट ऑपरेटर के थ्रू कंपेयर करवाया कि इन दोनों की मेमोरी लोकेशन जो है वो सेम है कि नहीं। Python एक अलग वैल्यू है एंड जावा एक अलग वैल्यू है। तो इस वजह से जो इज़ नॉट आइडेंटिटी ऑपरेटर होगा वो क्या रिटर्न कर देगा? True. Because is not identity operator उस केस में ट्रू रिटर्न करता है जिस केस में उसे ये पता चल जाए ये जो दो ऑब्जेक्ट मैंने चेक करवाने के लिए उसे दिए हैं उन दोनों की मेमोरी लोकेशन सेम नहीं है। अब हम प्रोग्रामिंग के थ्रू आइडेंटिटी ऑपरेटर्स के बारे में पढ़ेंगे। मैंने अपना वी एस कोड ओपन कर लिया है। मैं यहाँ पर एक वेरिएबल लेता हूँ a is equals to ten and एक और वेरिएबल ले लेते हैं b is equals to ten. अब मैं प्रिंट करवाता हूँ इन दोनों वेरिएबल्स के मेमोरी लोकेशन को। अगर मुझे चेक करना है तो Python में हमारे पास एक बिल्ट इन फंक्शन है आईडी, तो मैं यहाँ पर आईडी फंक्शन लेता हूँ। इस आईडी फंक्शन के बारे में हमने अपनी मेमोरी एलोकेशन वाली ट्यूटोरियल में पढ़ा था, तो आप वहाँ से जाकर के देख सकते हैं कि हम किस तरह से वेरिएबल्स की मेमोरी लोकेशन को चेक करते हैं। मैं प्रिंट करता हूँ आईडी ऑफ बी। अब हम फाइल को सेव करते हैं एंड मैं इसे रन करवाता हूँ। तो देखिए हमारे पास ये जो दोनों ये जो दोनों ऑब्जेक्ट है a is equals to ten and b is equals to ten, या फिर हम कह सकते हैं हमारे पास ये दोनों जो वेरिएबल्स हैं इनकी जो मेमोरी लोकेशन आ रही है वो सेम आ रही है। तो आइडेंटिटी ऑपरेटर अब हम लगा करके देखते हैं, print a is B, file को मैं सेव करूंगा एंड मैं रन करवा दूंगा। तो देखिए हमारे पास क्या आ रहा है, ट्रू। ट्रू इसलिए आ रहा है because जो इज आइडेंटिटी ऑपरेटर होता है वो हमारे ऑब्जेक्ट्स की मेमोरी लोकेशन को चेक करता है एंड वो दोनों अगर इक्वल हैं तो हमें ट्रू रिटर्न कर देता है। इस वजह से यहाँ पर क्या आ रहा है, ट्रू। लेकिन अगर मैंने यहाँ पर 12 दे दिया तो अब यहाँ पर ये जो ऑब्जेक्ट है या फिर कह सकते हैं हमारे पास ये जो वेरिएबल है एंड ये जो वेरिएबल है इन दोनों की मेमोरी लोकेशन डिफरेंट हो जाएगी। मैं सेव करता हूँ एंड मैं इसे रन करवाता हूँ तो देखिए यहाँ पर इन दोनों ऑब्जेक्ट की मेमोरी लोकेशन जो आ रही है वो डिफरेंट आ रही है, जिस वजह से जो इज आइडेंटिटी ऑपरेटर है वो क्या करेगा, रिटर्न कर देगा फॉल्स। यही काम हम स्ट्रिंग में करके देखते हैं। मैं यहाँ पर Python देता हूँ एंड ऑल्सो मैं यहाँ पर Python देता हूँ। अब मैं फाइल को सेव करूँगा एंड मैं इसे रन करवाता हूँ तो देखिए क्या आ रहा है, ट्रू, because यहाँ पर ये जो दोनों वेरिएबल है या ऑब्जेक्ट है इनके अंदर जो वैल्यू स्टोर करवाई है मैंने वो सेम है एंड जिस वजह से ये सेम है उस वजह से इनके मेमोरी लोकेशंस जो हैं वो भी सेम होगी, जिस वजह से जो इज आइडेंटिटी ऑपरेटर है वो क्या रिटर्न कर रहा है, ट्रू। बट मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता देता हूँ कि जैसे अगर हमने इसे लोअर केस में कर दिया अब हम दोनों के मेमोरी लोकेशंस को देखेंगे तो क्या होगा, वो डिफरेंट आएगी, डिफरेंट because क्या है, यहाँ पर ये जो है ये एक अलग ऑब्जेक्ट हो गया एंड ये एक अलग ऑब्जेक्ट हो गया। तो हमें इस चीज़ का भी ध्यान रखना होगा कि अगर हम स्ट्रिंग ले रहे हैं तो उसकी जो वैल्यूज़ हैं वो बिल्कुल सेम होनी चाहिए, सेम केसेस में होनी चाहिए। तो यहाँ पर दोनों की डिफरेंट आ रही, जिस वजह से जो इज़ ऑपरेटर है उसने चेक किया इन दोनों की मेमोरी लोकेशंस को, इन दोनों की मेमोरी लोकेशंस अलग अलग निकली, जिस वजह से इज़ आइडेंटिटी ऑपरेटर ने फॉल्स रिटर्न कर दिया। अब यहाँ पर मैं लिस्ट लेकर के देखता हूँ, हेलो Python, एंड सेम यही लिस्ट को मैं यहाँ ले लेता हूँ। मैं फाइल को सेव करता हूँ एंड मैं इसे रन करवाऊंगा तो हमारे पास फॉल्स आएगा, because list के केस में मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि लिस्ट, सेट एंड डिक्शनरी के केस में अगर हम सेम लिस्ट भी बनाएंगे या सेम डिक्शनरी या सेम सेट भी बनाएंगे तो हमारे जो दोनों ऑब्जेक्ट हैं उनकी मेमोरी लोकेशंस डिफरेंट आएगी, because list को, सेट को एंड डिक्शनरीज को Python में अलग अलग मेमोरी लोकेशंस पे रखा जाता है, चाहे उनकी वैल्यूज़ या हम कह सकते हैं चाहे उनके अंदर आने वाले जो एलिमेंट्स हैं उनकी वैल्यूज़ सेम है। बट टपल्स के केस में ऐसा नहीं होता है। टपल्स को अगर हम सेम वैल्यू दे रहे हैं तो उनकी जो मेमोरी लोकेशंस होगी वो सेम ही होगी। जैसे हम यहाँ पर क्या करते हैं, हम यहाँ पर सेट दे देते हैं, मैं देता हूँ सेट एंड अगेन सेट। अब मैं फाइल को सेव करता हूँ एंड मैं इसे रन करवाता हूँ तो देखिए इस केस में भी फॉल्स आ रहा है because हमारी ये दोनों मेमोरी लोकेशंस डिफरेंट है। बट अगर मैं यहाँ पर टपल्स का केस लूँ और मैं फाइल को सेव करता हूँ एंड मैं इसे रन करवाऊँगा तो देखिए क्या आ रहा है, ट्रू, because tuples के केस में ये जो दोनों मेमोरीज होंगी इन, इन दोनों ऑब्जेक्ट की वो सेम ही होगी। और ऑल्सो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर एक डिक्शनरी ले लेता हूँ, इसे देता हूँ one colon hello, two colon Python, two colon Python, one colon hello, save and run. तो क्या आ रहा है, फॉल्स। तो हमने ये देखा कि हमारा जो इज आइडेंटिटी ऑपरेटर है वो जितने भी वो जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनकी मेमोरी लोकेशन को चेक करता है एंड अगर उन ऑब्जेक्ट्स की जो मेमोरी लोकेशन है वो सेम आती है तो हमें ट्रू रिटर्न कर देता है। हमने ये भी देखा कि जो हमने लिस्ट, सेट्स एंड डिक्शनरी दिए, इनको अगर हम सेम भी लिखें, मतलब इनके अंदर के एलिमेंट्स को हम सेम लें, तो इनकी मेमोरी जो लोकेशंस होती हैं वो डिफरेंट ही होगी हमेशा। बट टपल्स के केस में हमारे पास ऐसा नहीं होता है। अब हम इज नॉट ऑपरेटर के बारे में पढ़ते हैं। इज Not is not just is identity operator का रिवर्स होता है। ये ट्रू उस केस में देगा जब हमारी मेमोरी लोकेशंस सेम नहीं होगी। मैं यहाँ पर सेव करता हूँ एंड मैं इसे रन करवाऊंगा तो क्या देगा? ट्रू, बिकॉज यहाँ पर जो मेमोरी लोकेशन है दोनों ऑब्जेक्ट की वो सेम नहीं है। मैं इसे डिक्शनरी भी, वो सॉरी, मैं इसे टपल्स भी ले लेता हूँ एंड मैं इसे डिलीट करता हूँ। अब मैं फाइल को सेव करूँगा एंड मैं इसे रन करवाता हूँ तो देखिए यहाँ पर आएगा, ओ मैंने यहाँ पर सिंटैक्स एरर कर दी। ये देखिए क्या आ रहा है, फॉल्स, बिकॉज ये जो टपल है इन दोनों की जो मेमोरी लोकेशंस हैं वो सेम है एंड जिस वजह से जो इज नॉट ऑपरेटर है वो क्या रिटर्न कर रहा है, फॉल्स। अब मैं यहाँ पर इसे मॉडिफाई कर देता हूँ, a is equals to ten कर देते हैं हम and b is equals to twelve कर देते हैं। तो इस केस में क्या आएगा हमारे पास, ट्रू रिटर्न होकर के आएगा, बिकॉज ये जो दोनों हमारे ऑब्जेक्ट हैं इन दोनों की मेमोरी लोकेशंस डिफरेंट हैं। हम लिस्ट में भी चेक कर लेते हैं, मैं लिस्ट में दे देता हूँ हेलो लिस्ट हेलो लिस्ट। मैं फाइल को सेव करता हूँ एंड मैं इसे रन करवाऊंगा तो देखिए हमारे पास क्या आ रहा है, ट्रू, बिकॉज इन दोनों लिस्ट की जो मेमोरी लोकेशंस है वो क्या है, डिफरेंट है, जिस वजह से इज नॉट ऑपरेटर क्या रिटर्न कर रहा मैं, ट्रू। मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं कि जो इज आइडेंटिटी ऑपरेटर है उसमें और इक्वल्स टू ऑपरेटर में डिफरेंस इतना है कि इज ऑपरेटर मेमोरी लोकेशंस को चेक करता है, जबकि इक्वल्स टू ऑपरेटर वैल्यूज को चेक करता है। जैसे मैंने यहाँ पे क्या दिया, ये दोनों मैंने लिस्ट ले ली है। अब मैं अगर a equals to equals to b लगाऊंगा और मैं फाइल को सेव करता हूँ एंड अब मैं इसे रन करवाता हूँ तो क्या देगा हमारे पास, ट्रू, बिकॉज लिस्ट ए में जो एलिमेंट्स हैं एंड लिस्ट बी में जो एलिमेंट्स हैं वो दोनों सेम है, जिस वजह से हमारे पास क्या आ रहा है, ट्रू। बट अगर हम इसे अकॉर्डिंग टू इज ऑपरेटर देखें तो क्या आएगा, फॉल्स, बिकॉज यहाँ पर ये मेमोरी लोकेशंस चेक करता है इज ऑपरेटर, ना कि एलिमेंट्स को, जिस वजह से हमें यहाँ पर रिटर्न क्या कर रहा है, फॉल्स। तो इस ट्यूटोरियल के थ्रू आप लोगों को पाइथन में यूज होने वाले आइडेंटिटी ऑपरेटर्स के बारे में क्लियर हुआ होगा। इस ट्यूटोरियल में हमने देखा कि किस तरह से जो इज आइडेंटिटी ऑपरेटर है वो अगर हमारी जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनकी मेमोरी लोकेशन सेम है तो वो ट्रू रिटर्न करता है, एंड वहीं पर जो इज नॉट आइडेंटिटी ऑपरेटर है वो अगर हमारी मेमोरी लोकेशन डिफरेंट है उस केस में ट्रू रिटर्न करता है।
होप आपको चीज़ें समझ आई होंगी। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या आप लॉग इन कर सकते हैं W W W dot learn to earn labs dot com slash contact us dot P H P. हम आपकी क्वेरी सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you.